हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Manjil Tak पर। फ्रेंड्स, आज है पाँच जनवरी और हम आज इस वीडियो में चार और पाँच जनवरी के इंपॉर्टेंट current affairs देखने वाले हैं। इससे पहले हम कल के क्वेश्चंस का आंसर देख लेते हैं। कल का क्वेश्चन था, गुजरात के ग्रीन मैन के नाम से मशहूर किस उद्योगपति ने global environment and climate action citizen award जीता है? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा विरल देसाई। विरल देसाई। आइए देखते हैं आज के current affairs. भारत ने हासिल किया सैंतीस बिलियन यूएसडी का अब तक का सबसे अधिक मासिक निर्यात। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि भारत ने दिसंबर 2021 में सैंतीस बिलियन अमेरिकी डॉलर का अब तक का सबसे अधिक मासिक निर्यात हासिल किया है, जो दिसंबर 2020 से सैंतीस प्रतिशत की वृद्धि है। Uttar Pradesh one district one product ODOP योजना के मामले में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्यों में से एक है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ODOP one district one product योजना राज्य की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। विनी महाजन ने किया जल शक्ति मंत्रालय में सचिव का पदभार ग्रहण। विनी महाजन आईएएस अधिकारी ने जल शक्ति मंत्रालय पेयजल और स्वच्छता विभाग में सचिव का पदभार ग्रहण किया। इससे पहले वह 26 जून 2020 से पंजाब की मुख्य सचिव के रूप में कार्यरत थी। सुश्री महाजन ने 2007-2012 तक भारत के प्रधानमंत्री के संयुक्त सचिव के रूप में कार्य किया और इससे पहले 2004-5 में आर्थिक कार्य विभाग वित्त मंत्रालय में निदेशक के रूप में भी कार्य किया। तो क्वेश्चन बन सकता है कि जल शक्ति मंत्रालय में सचिव का पदभार किसने ग्रहण किया, तो इसका राइट आंसर होगा विनी महाजन। नेक्स्ट देखते हैं, तीन बार के ओलंपिक ट्रिपल जंप विजेता विक्टर सानेव का निधन। ट्रिपल जंप में कई बार के ओलंपिक चैंपियन रहे विक्टर सानेव का तीन जनवरी को ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में निधन हो गया। सानेव का जन्म जॉर्जिया में हुआ था और उन्होंने सोवियत संघ के लिए मैक्सिको सिटी, म्यूनिख और मॉन्ट्रियल में लगातार तीन ओलंपिक स्वर्ण पदक जीते थे। उन्नीस सौ अस्सी के ओलंपिक में उन्होंने रजत पदक जीता। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर चौहत्तर में ट्रिपल जंप में यूरोपीय चैंपियनशिप भी जीती। तो क्वेश्चन आ सकता है कि हाल ही में तीन बार के ओलंपिक ट्रिपल जंप विजेता कौन थे जिनका निधन हुआ, तो इसका आंसर होगा विक्टर सानेव। आइए देखते हैं नेक्स्ट। ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी के रूप में नियुक्त हुई अलका मित्तल। ध्यान दीजिएगा, ऊर्जा प्रमुख तेल और प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी ने तीन जनवरी को अलका मित्तल को अपनी पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीएमडी के रूप में नियुक्त किया। उन्होंने ओएनजीसी के सीएमडी के रूप में सुभाष कुमार की जगह ली। सुभाष कुमार की जगह ली। निशी वासुदेव, जिन्होंने मार्च 2014 में हिंदुस्तान पेट्रोलियम का नेतृत्व किया था, के बाद उल्का मित्तल तेल कंपनी की अध्यक्षता करने वाली देश की दूसरी महिला बनी। ओएनजीसी का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है, हर साल 4 जनवरी को मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस। विश्व ब्रेल दिवस हर साल ब्रेल लिपि के आविष्कारक लुई ब्रेल की याद में मनाया जाता है, जिनका जन्म जो है 4 जनवरी 1809 को हुआ था। विश्व ब्रेल दिवस फ्रांसीसी शिक्षक लुई ब्रेल की जयंती का प्रतीक है, जिन्होंने कम उम्र में नेत्रहीन होने के बाद ब्रेल प्रणाली का आविष्कार किया था। संचार में ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। रक्षा मंत्री ने किया Kalpana Chawla space science research centre का उद्घाटन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 3 जनवरी 2022 को चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में Kalpana Chawla centre for research in space science and technology K C C R S S T का उद्घाटन किया। उन्होंने रक्षा कर्मियों के बच्चों के लिए 10 करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति योजना की भी घोषणा की। सीयूसैट 2022 में 75वें स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर अंतरिक्ष में लॉन्च किए जाने वाले 75 छात्र निर्मित उपग्रहों में से एक होगा सीयूसैट 2022। तो रक्षा मंत्री ने Kalpana Chawla space science research centre का उद्घाटन कहाँ पे किया? तो चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर बैंक ने किसको अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया? तो इसका आंसर होगा बलदेव प्रकाश को। जम्मू और कश्मीर बैंक ने बलदेव प्रकाश को 1 जनवरी 2022 से बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। इस साल अक्टूबर में आरबीआई ने प्रकाश को जम्मू कश्मीर बैंक के अगले एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दी थी। प्रकाश को बैंकिंग में 30 से अधिक वर्षों का अनुभव है। वह उन्नीस सौ इक्यानवे में एक परिवीक्षाधीन अधिकारी के रूप में एसबीआई में शामिल हुए थे और एसबीआई मुंबई में मुख्य महाप्रबंधक थे। नेक्स्ट है, फ्रांस ने संभाली यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता। फ्रांस ने 1 जनवरी 2022 को यूरोपीय संघ के घूर्णन रोटेटिंग अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया। फ्रांस ने पिछले 14 वर्षों में पहली बार अध्यक्ष का पदभार संभाला है। परिषद की अध्यक्षता जो है वो हर 6 महीने में यूरोपीय संघ के सदस्यों देशों के बीच घूमती रहती है। इस छः महीने की अवधि के दौरान अध्यक्ष देश परिषद में हर स्तर पर बैठकों का आयोजन करेगा, जिससे परिषद में यूरोपीय संघ के काम की निरंतरता सुनिश्चित करने में मदद मिलती है। तो अभी फ्रांस जो है वो यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता संभाली है रोटेटिंग अध्यक्ष के रूप में। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के मोहम्मद हफीज ने लिया अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान मोहम्मद हफीज ने कथित तौर पर 3 जनवरी 2022 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। मोहम्मद हफीज जो है ICICI T twenty world cup में पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा कैप्ड खिलाड़ी हैं। अपने 18 साल से अधिक के प्रतिष्ठित करियर में हफीज ने पाकिस्तान के लिए 218 ओडीआई और 55 टेस्ट मैच और 119 टी ट्वेंटी में भाग लिया। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है कि मोहम्मद हफीज जिन्होंने हाल ही में क्रिकेट से संन्यास लिया वो किस देश से संबंधित हैं, तो आंसर होगा पाकिस्तान। नेक्स्ट देखते हैं, रोहित कुमार को किया गया बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित। मीडिया ट्रेंड्स के संस्थापक रोहित कुमार को बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 में बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया। किन्हें? रोहित कुमार को। यह कार्यक्रम एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर नई दिल्ली में आयोजित किया गया था और लेट्स इंस्पायर बिहार द्वारा आयोजित किया गया था। कॉन्क्लेव का उद्देश्य ऐसे प्रतिबद्ध व्यक्तियों को जोड़ना है जिन्होंने स्वैच्छिक आधार पर किसी भी मुख्य विषय पर भविष्य के निर्माण में योगदान करने का विकल्प चुना है। नेक्स्ट देखते हैं। खगोलविदों ने की पृथ्वी जैसे मैग्नेटोस्फीयर वाले पहले एक्सोप्लेनेट की खोज। शोधकर्ताओं ने हमारे सौरमंडल के बाहर एक ग्रह के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र के पहले संकेतों की खोज की है। हबल स्पेस टेलीस्कोप के डेटा का उपयोग करके खगोलविदों की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम द्वारा यह खोज की गई। विचाराधीन ग्रह exoplanet H A T P one one B है, जो पृथ्वी से लगभग 123 प्रकाश वर्ष दूर है। हबल ने मैग्नेटोस्फीयर नामक ग्रह के चारों ओर कार्बन आयनों का पता लगाने में कामयाबी हासिल की। सूडान के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने की अपने इस्तीफे की घोषणा। सूडान के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने सैन्य तख्तापलट के बाद राजनीतिक गतिरोध के बीच जनवरी 2022 में अपने इस्तीफे की घोषणा की। एक सौदे में अंतर्राष्ट्रीय दबाव के बीच नवंबर 2021 में हमदोक को फिर से नियुक्त किया गया था। सूडान पूर्वोत्तर अफ्रीका का एक देश है। यह मध्य अफ्रीकी गणराज्य चाड, मिस्र, इरिट्रिया, इथोपिया, लीबिया, दक्षिण सूडान जैसे देशों और लाल सागर के साथ अपनी सीमा साझा करता है। 2021 में जीएसटी संग्रह में उड़ीसा शीर्ष पर 43% की वृद्धि दर की दर्ज। ओडिशा ने दिसंबर 2021 के दौरान 43% की वृद्धि दर्ज करते हुए चार हज़ार अस्सी दशमलव चार करोड़ रुपए के संग्रह को छुआ है। जीएसटी लागू होने के बाद से यह राज्य द्वारा जीएसटी का अब तक का दूसरा सबसे बड़ा सकल संग्रह है। राज्य सरकार द्वारा पिछले वर्ष लौह अयस्क खदानों की सफल नीलामी इस वर्ष कर राजस्व में वृद्धि में महत्वपूर्ण योगदान दे रही है। तो 2021 में जो है जीएसटी संग्रह में उड़ीसा राज्य जो है वो शीर्ष पर है। इन्होंने टोटल 43% की वृद्धि दर्ज की गई। भारत में 3 जनवरी से शुरू 15 से 18 साल के बच्चों का टीकाकरण। भारत में 15 से 18 वर्ष की आयु के लिए टीकाकरण 3 जनवरी से शुरू हो गया है, जबकि कमजोर श्रेणियों के लिए तीसरी खुराक 10 जनवरी से शुरू होनी है। इस जनसंख्या श्रेणी में केवल कोवैक्सीन दिया जाना है और कोवैक्सीन के अतिरिक्त खुराक सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को भेजी जाएगी। जिनका जन्म वर्ष 2007 या उससे पहले है वे इस श्रेणी के तहत टीकाकरण के पात्र होंगे। उपराष्ट्रपति नायडू ने कदमत, एंड्रोड द्वीप, लक्षद्वीप में किया दो कॉलेजों का उद्घाटन। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने 2 जनवरी 2022 को लक्षद्वीप के कदमत और एंड्रोड द्वीप में कला और विज्ञान के दो महाविद्यालयों का उद्घाटन किया। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कदमत और एंड्रोड द्वीप किस द्वीप पर है, तो इसका आंसर होगा लक्षद्वीप पर। नायडू, जो पौंडीचेरी विश्वविद्यालय के कुलाधिपति भी हैं, जिससे कॉलेज संबंध है, ने कौशल विकास के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में द्वीपों की अपनी पहली आधिकारिक यात्रा पर प्रसन्नता व्यक्त की। नेक्स्ट है, इथियोपिया के एजेगयेहु ताए वेरेहु अरेगावी ने पाँच किलोमीटर स्पर्धा में तोड़ा विश्व रिकॉर्ड। इथियोपिया के एजेगायेहु ताए और बेरेहु अरेगावी ने 2 जनवरी 2022 को बार्सिलोना में कर्सा डेल्स नैसास में पाँच किलोमीटर का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा। शंघाई ने खोली 831 किलोमीटर नेटवर्क लंबाई की दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन। शंघाई ने दो नए चालक रहित मेट्रो लाइनें खोली हैं। दो नई लाइनों के साथ शहर के मेट्रो नेटवर्क की कुल लंबाई 831 किलोमीटर हो गई है। वर्तमान में शंघाई एक सौ सड़सठ किलोमीटर की पूरी तरह से स्वचालित मेट्रो लाइनों का संचालन करता है, जो इसे दुनिया में पहला बनाता है। शंघाई के बाद बीजिंग और नई दिल्ली सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क वाले शहरों की सूची में दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। तो अपना दिल्ली जो है वो तीसरे स्थान पर है। विनोद कन्नन ने विस्तारा के सीईओ के रूप में संभाला पदभार। विनोद कन्नन ने एयरलाइन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण किया। कन्नन ने लेस्ली थंग का स्थान लिया, जो 16 जुलाई 2017 से 31 दिसंबर 2021 तक सीईओ थे। Vistara Tata Sons private limited और सिंगापुर एयरलाइंस एसआईए के बीच 51 रेशियो 49 का संयुक्त उद्यम है। विस्तारा क्या है? टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड और सिंगापुर एयरलाइंस एसआईए के बीच 51 रेशियो 49 का संयुक्त उद्यम है। दीपक राजावत को विस्तारा के मुख्य वाणिज्यिक अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए पदोन्नत किया गया है। नेक्स्ट है,
शॉर्ट्स होने लगे यार।
जापान ने विशाल इनमारसैट सिक्स एफ वन संचार उपग्रह को कक्षा में किया लॉन्च। इनमारसैट सिक्स एफ वन उपग्रह को एच टू एट रॉकेट से बाईस दिसंबर 2021 को जापान के तनेगाशिमा अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। आई सिक्स उपग्रह पहले से काम कर रहे इलेरा और ग्लोबल एक्सप्रेस नेटवर्क के साथ संगत होंगे। एच टू ए जापान का प्राथमिक मध्यम लिफ्ट लॉन्चर है। इसने जापान के हायाबुसा टू क्षुद्रग्रह सैंपल रिटर्न मिशन 2014 में और संयुक्त अरब अमीरात के होप मार्स ऑर्बिटर 2020 को भेजा है। अनुकृत उपाध्याय की कित्सुंगी ने जीता सुशीला देवी पुरस्कार 2021। अनुकृत उपाध्याय ने दिसंबर 2021 में समीक्षकों द्वारा प्रशंसित उपन्यास कित्सुंगी के लिए बेस्ट ऑफ बुक फिक्शन के लिए सुशीला देवी पुरस्कार 2021 जीता है। यह पुरस्कार श्री रतन लाल फाउंडेशन द्वारा स्थापित किया गया है। पिछली विजेता Namita Gokhale things to leave behind के लिए, शुभांगी स्वरूप लैटिट्यूड्स ऑफ लॉन्गिंग और Avani Doshi girl in white cotton रही हैं। जापान ने पेश किया दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन। दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन दिसंबर 2021 में जापान के कायो शहर में जमीन पर उतरा है। यह वाहन सड़कों के साथ साथ रेल की पटरियों पर भी दौड़ सकता है। वाहन सड़क पर सामान्य रबड़ के टायरों पर और पटरियों पर स्टील के पहियों पर चलता है। वाहन 21 यात्रियों को ले जा सकता है और रेल की पटरियों पर 60 किलोमीटर पर घंटे की चाल से दौड़ सकता है और सार्वजनिक सड़कों पर 100 किलोमीटर पर आवर की चाल से दौड़ सकता है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने रखी मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 जनवरी 2022 को उत्तर प्रदेश के मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी। यह विश्वविद्यालय मेरठ के सरधना कस्बे के सलावा और कैली गांव में 700 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से स्थापित किया जाएगा। विश्वविद्यालय में 540 महिला और 540 पुरुष खिलाड़ियों सहित 1080 खिलाड़ियों को प्रशिक्षित करने की क्षमता होगी। आज का क्वेश्चन है कि देश की पहली कागज रहित अदालत निम्न में से कौन सी बन गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप लोग।